सो सभी प्रिय विद्यार्थी को ढेर सारा नमस्कार। My self doctor Mukesh Kumar, स्वागत है आपका हमारे फोरम MKS चैनल में। सो जो विद्यार्थी NEET 2024 में अच्छा स्कोर करना चाहता है उनके लिए डबल गुड अपडेट यहाँ पे रहने वाला है कि किस प्रकार आप अच्छा स्कोर गेन कर सकते हो NEET एग्जाम में, तो आपके लिए सफलता कदम चूमेगी। और ये अपडेट यहाँ पर आ चुका है न्यूज 18 की तरफ से। दूसरा भी अपडेट यहाँ पे रहने वाला है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो, नीट में करना चाहते हैं अच्छा स्कोर तो इस विषय पर करें फोकस। तो किस प्रकार से आपको तैयारी करनी है, टाइम का मैनेजमेंट करना है, सारा कुछ यहाँ पर टिप्स इन्होंने बताया है। और यहाँ पर ये टिप्स आपको फॉलो करना चाहिए ताकि आप भी NEET एग्जाम में एक अच्छा स्कोर गेन कर सको। सो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, पिछले काफ़ी ईयर के अनुभव के आधार पर यहाँ पर इन्होंने बताया है, अगर आप नीट की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह खबर काम की हो सकती है। नीट परीक्षा में अगर अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पर फोकस कर सकते हैं। नीट यूजी परीक्षा में केमिस्ट्री हमेशा हाई स्कोरिंग विषय में से एक रहा है और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री इनमें बहुआयामी भूमिका अदा करती है। NEET यानी कि नीट यूजी में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मोटे तौर पर आपका जो इलेवेंथ है और जो ट्वेल्थ है, इनमें से हाइड्रोकार्बन और ट्वेल्थ में एल्डिहाइड और ketone, biomolecule, halo alkane, halo arene, इसके अलावा एल्कोहल, फिनॉल और इतर, ये मोस्ट इंपोर्टेंट अध्याय शामिल किए गए हैं। और भी यहाँ पर इन्होंने बोला है, और मेरे प्रिय विद्यार्थियों ये बात आपको ध्यान से सुनना चाहिए, काफ़ी फायदेमंद आपके लिए हो सकती है। अभी आपको पेपर भी मैं दिखाऊंगा, पुराना पेपर दिखाऊंगा और किस प्रकार से आपको अरेंजमेंट करना है वहाँ पे। यहाँ पर देखो आप, कक्षा इलेवेंथ में विषय के लिए एक आधार बनता है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, जिसमें आपको विषय में उपयोग की जाने वाली बुनियादी शब्दावली और अवधारणा के बारे में जानकारी मिलेगी। हाइड्रोकार्बन में एल्केन्स, एल्केन्स और एल्किनीज और बेंजिल डाइट, सुगंधित हाइड्रोकार्बन का अध्ययन शामिल है। और इतना ही नहीं, ऑक्सीजन युक्त यौगिक में एल्कोहल, फिनॉल, इथर और कार्बोनिल यौगिक जैसे अध्याय आपको अधिक फोकस करना है। वही हाइड्रो जो आपका कार्बोहाइड्रेट है, protein, lipid, nucleic acid, enzyme जैसे जैव अणु का अध्ययन इससे जुड़ा हुआ है। और इन सब में से एक है इफेक्टिव टाइम मैनेजमेंट। जी हाँ बिल्कुल, काफी सारे विद्यार्थी ऐसे होते हैं जिनको आते हुए क्वेश्चन भी टाइम की कमी के कारण रह जाते हैं। उनको क्वेश्चन का आंसर आ रहा है बट कब टाइम निकल गया पता ही नहीं चलता।
और वो अटेम्प्ट नहीं कर पाते। तो आपको टाइम का मैनेजमेंट कैसे करना है, पेपर को कैसे अरेंज करना है, चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। जैसे ये आपके नीट का पेपर है, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है, ये देख लो आप। अब आपको करना क्या होता है, पेपर आपके हाथ में आ जाएगा पाँच मई को, ओपन आप करोगे तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन आपको दिखाई देंगे। तो सबसे पहले इन क्वेश्चन को नहीं करना, मैं पहले बता रहा हूँ, फिजिक्स भौतिक विज्ञान को मत करना सबसे पहले, ठीक है ना। सबसे पहले क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको बायोलॉजी लिख सकते हो आप, बायो, क्योंकि नीट का पेपर आधा पचास परसेंट क्वेश्चन बायो के आएंगे, तो सबसे पहले बायो के क्वेश्चन पे आपको चले जाना है। जैसे कि ये बायो के सेक्शन पे हम आ गए, सबसे पहले बायो के क्वेश्चन आपको करने हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन आप कर सकते हो, बहुत ही आसान होते हैं, बहुत ही इजी होते हैं, कोई भी लॉजिक आपको नहीं लगाना, जो भी आपने पढ़ा होगा बस सिंपली आंसर आपको करना है। जैसे कि निम्न में से किस सवाल में संचय खाद्य के रूप में मैनिटोल होता है, अब इंग्लिश में भी दे रखा है, which of the following algae contain mannitol, और आपका यहाँ पर रिवर्स फूड मटेरियल। जैसे कि दूसरा देखो, एक खेत में घास पात को समाप्त करने के लिए कौन सा पादप हार्मोन, तो पादप हार्मोन हमने पढ़ाई रखा है, हमारा जो एप्लीकेशन है वहाँ पे सारे नोट्स आपको दे रखे हैं, वो पढ़ लिया होगा तो वैसे आपको आंसर यहाँ पे आ रहा है। देखो कितने आसान क्वेश्चन होते हैं। पादप कोशिका में किसके द्वारा उत्परिवर्तन प्रेरित किया जा सकता है, वन लाइनर क्वेश्चन है ये। और भी यहाँ पर देख सकते हो कि निम्न में से कौन से शैवालों में केराजिन उत्पन्न होता है, जो कि आपने एनसीईआरटी में पढ़ा था, और बायो के लिए तो एनसीईआरटी नंबर वन है। ये क्वेश्चन आपको करने सबसे पहले, ये इस प्रकार के क्वेश्चन। ये देखो मेरे प्रिय विद्यार्थियों कितने आसान आसान क्वेश्चन है। निम्न में से कौन मस्किडी कुल में आता है, कुल वगैरह सब आपने पढ़ रखे हैं और नोट्स में हमने एक साथ अरेंजमेंट किया हुआ है। सस्कस एरेटिकस का संदर्भ है और जठर रस वगैरह आपने अग्नाशय वगैरह पेनक्रियाज सब आपने पढ़ रखा है, गैस्ट्रिक जूस वगैरह सब आपने पढ़ रखा है। और ये देखो आप कौन सा एंजाइम निष्क्रिय फाइब्रोनोजन को फाइब्रिन में बदलता है, बच्चे बच्चे को पता है, थ्रोम्बिन, रेनिन, एपिनेफ्रिन सब आपने पढ़ रखा है। वो तो पेपर सोल्व भी करवा देंगे इसी चैनल पे, अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर लिया होगा तो इसका सॉल्यूशन भी मैं करवा दूंगा पूरा, ताकि हो सकता है कोई क्वेश्चन रिपीट हो 2024 में तो आपको थोड़ी हेल्प मिल जाए। और रिपीट होते हैं क्वेश्चन, तो बायो के क्वेश्चन आपको सबसे पहले करने हैं। बायो में भी जूलॉजी को पहले, जूलॉजी को पहले रखना आप, फिर बॉटनी को।
ये तो आप गांठ बांध लो और ऐसा ही आपको करना है एग्जाम में। सो बायोलॉजी होने के बाद फिर दूसरा सब्जेक्ट आपको चूज करना है आपका केमिस्ट्री, रसायन विज्ञान। और रसायन विज्ञान में पता है आपको वो क्वेश्चन आपको करने हैं जो बिना न्यूमेरिकल के है, सीधे साधे क्वेश्चन, जैसे कि वन लाइनर आपको आंसर देना होता है। टिंडन प्रभाव निम्न में से किसके द्वारा परिचित होता है? NaCl, विलयन, ग्लूकोज। बच्चों वाला क्वेश्चन देख लो आप, ये पेपर है नीट का। आरबीसी की कमी हीनता जनित रोग है, बच्चों वाला क्वेश्चन, बच्चे बच्चे को पता है इसके बारे में। देखो आप कैसा पेपर आता है, अगर थोड़ा सा भी पढ़ लो तो डॉक्टर वैसे बन जाओगे आप। थोड़ा दिमाग लगाओ, स्मार्ट वर्क करो, हार्ड वर्क मत करो। मैं पहले बता रहा हूं आपको कितना आसान है। एथेन के बारे में पूछा है, हर बच्चे को पता है, क्लियर। तो दूसरा आपको केमिस्ट्री पे फोकस करना है, बिना न्यूमेरिकल वाले क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं रसायन विज्ञान में। और फिर लास्ट में आपको फिजिक्स ओपन करना है, भौतिक विज्ञान। और फिजिक्स में भी कौन से क्वेश्चन पहले करने हैं, बिना न्यूमेरिकल वाले, याद रखना बिना न्यूमेरिकल। अगर आप पहले न्यूमेरिकल को लेके बैठ जाओगे ना तो सारा टाइम यही खा जाएगा और आप टाइम का मैनेजमेंट नहीं कर पाओगे। तो पहले तो ये ओपन करके देख लो, ये पेपर है, ठीक है। तो जैसे मान लो कि ये न्यूमेरिकल है, पहले न्यूमेरिकल ज़्यादा रहते हैं फिजिक्स में, इसीलिए इसको सबसे लास्ट में आपको करना होता है, क्योंकि अगर कोई क्वेश्चन रह भी जाए तो कोई गम नहीं, क्योंकि आपने पहले बायोलॉजी को कर लिया पूरा, केमिस्ट्री को कर लिया, और ये फिजिक्स में बिना न्यूमेरिकल वाले क्वेश्चन, ये देखो वन लाइनर, ये आपको करने हैं पहले। ये देखो आप, ये देखो आपसे बीमारी पूछी है, बस ये क्वेश्चन आपको करना है। कोई भी लॉजिक यहाँ पे नहीं लगाना, बस आपने जो भी पढ़ा होगा पहले वो यहाँ पे टिक कर देना है। काफ़ी सारे क्वेश्चन होते हैं, देखो यहाँ पे न्यूमेरिकल इस बार थोड़ा इसमें फिजिक्स में ज़्यादा रहता है, बाकी ये देखो ये क्वेश्चन आपको करना है। जब ये क्वेश्चन आपके सारे अटेम्प्ट हो जाएंगे ना, फिर लास्ट में आपको आना है न्यूमेरिकल पे। ये देखो आप, फिर लगाना है बचा कुचा टाइम न्यूमेरिकल पे। ये सवाल आते हैं ना कुछ इस प्रकार के मैथमेटिक्स टाइप के, क्योंकि बायो के विद्यार्थी हो, आपका मैथ थोड़ा वीक रहता है, मैं जानता हूँ। तो ये क्वेश्चन सबके लास्ट में आपको करना है, और नहीं भी आ रहा हो, छूट भी जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपने बायो अच्छे से कर लिया। क्योंकि ये पेपर के लास्ट में रफ वर्क आता है, मैं दिखाता हूँ आपको। जैसे ये पेपर है, 200 क्वेश्चन आपसे टोटल पूछे जाते हैं, जैसे पेपर का लास्ट होता है यहाँ पर रफ कार्य के लिए आपको दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप कोई भी फिजिक्स के न्यूमेरिकल कर सकते हो, तो यहाँ पर आप आराम से कर सकते हो। और आपने देखो सबसे पहले क्या अटेम्प्ट किया था, जूलॉजी, ठीक, फिर बॉटनी, फिर केमिस्ट्री में बिना न्यूमेरिकल के क्वेश्चन, फिर फिजिक्स में बिना न्यूमेरिकल के क्वेश्चन और लास्ट में न्यूमेरिकल के क्वेश्चन। तो आपका तो बेनिफिट वहीं पर हो गया जब आपने यहाँ पर बायो को और केमिस्ट्री को और फिजिक्स में बिना न्यूमेरिकल के क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया, काम वहीं पर बन गया आपका। अगर लास्ट में ये क्वेश्चन नहीं भी आते हैं आपको, रह जाते तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपने पहले काफी सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिए। लेकिन बच्चे क्या गलती करते हैं, पेपर ऐसे आता है सबसे पहले जो आया बस वहीं से शुरू कर देते हैं वो आंसर देना, और वह वहीं उलझ के रह जाते हैं। जबकि ये गलती मत करना, क्योंकि पहले जो आ रहा है उनको करो आप, पहले फिजिक्स को लेके मत बैठना। और भी चलो यहाँ पर देख लेते हैं। अब यहाँ पर काफ़ी सारे कमेंट आते हैं, सर ये इस प्रकार के क्वेश्चन कहाँ से प्रैक्टिस करें ताकि नीट हमारा क्वालिफाई हो जाए, सेम टू सेम ऐसे क्वेश्चन हमको मिल जाए। तो मैंने देखो आपके लिए नोट्स बना रखे हैं, उन नोट्स का योगदान आप ले सकते हो। पूरे क्लासिफिकेशन उसमें मैंने दे रखे हैं, पूरी टेबल्स आपको अवेलेबल करवा रखी है, ये सारे वहीं पर मिल जाएंगे आपको। पुराने पेपर वगैरह सब आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन सब वहीं पर मिल जाएंगे। इसके लिए सिंपली आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, यहाँ पर सब कुछ मिल जाएगा आपको। MKS ACADEMY नाम है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। डाउनलोड होने के बाद अपने मोबाइल नंबर से आपको लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद नीचे होम का, पेज का, स्टोर का ऑप्शन आपको दिखेगा। सिंपली आपको स्टोर पे क्लिक कर देना है और यहीं पर आपको नीट का कोर्सेज भी दिख जाएगा लाइव वाला, और यहीं पर आपको नोट्स भी मिल जाएंगे। ये देखो आप, नीट नोट्स 2024, हिंदी और इंग्लिश दोनों के हैं, ये देख लो आप। तो यहाँ से आप नोट्स भी ले सकते हो। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है, कोई समस्या आती है, तो ये हेल्पलाइन नंबर है, ये नोट कर लो आप, eight three zero two one zero double five five eight. इन पे आप व्हाट्सअप कर सकते हो। अगर यहाँ पर आप नोट्स पाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको व्हाट्सअप पे भी नोट्स मिल जाएंगे।